नमस्कार दोस्तों, मैं उषा ग्रोवर लुधियाना से BLESSINGS टीम से हूँ और अपनी इस पुस्तक JONATHAN LIVINGSTON SEAGULL की तीसरी कड़ी प्रस्तुत कर रही हूँ। मैं शुरू करने से पहले अपने गुरु पत्री सर को और लेखक richard bach को शत शत प्रणाम करती हूँ। जब तक जोनाथन को कुछ होश आया तो उसने महसूस किया कि अंधेरा हो गया है और वह समुद्र की सतह पर चाँद की रोशनी में तैर रहा था। उसके पंख बेजान हो चुके थे। उसे अपना शरीर भारी महसूस हो रहा था, लेकिन इससे भी ज़्यादा वजन उसकी पीठ पर अपनी विफलता का, अपनी हार का महसूस हो रहा था। उसने उस पल भगवान को याद किया। धीरे धीरे वह अपने शरीर को धकेलते खींचते बाहर ले आया। उसे लगा सब खत्म हो गया। जैसे ही जोनाथन पानी में डूब रहा था, उसे अपने भीतर से अजीब सी खोखली आवाज़ सुनी जो गूंज रही थी और कह रही थी, मैं सीगल हूँ, अपने स्वभाव से सीमित हूँ, इससे ज़्यादा मेरे बस में कुछ भी नहीं। मेरे पिता सही कहते थे, मुझे ये मूर्खतापूर्ण कार्य कभी नहीं भूलना चाहिए। मुझे सामान्य सीगल की तरह घर में किनारे पे सीमित उड़ान, सिर्फ खाने के लिए उड़ना है, इसी से संतुष्ट होना चाहिए। सीगल की जगह रात्रि में समुद्र के किनारे पर है और मैं भी ऐसे ही रहूँगा और ये मेरा फैसला सबको खुशी देगा। उसने अपने आप को गहरे पानी में दूर तक धकेल दिया और धरती की तरफ उड़ान भरी और परमात्मा को आभार व्यक्त किया कि उसने कम ऊंचाई पर उड़ने वाले काम के बारे में क्या सीखा। अगले ही पल जोनाथन ने सोचा, नहीं, मैंने जो कुछ भी सीखा है इसी अभ्यास से ही तो सीखा है। फिर सोचा, क्या मैं अन्य सीगल की तरह सिर्फ उड़ता रहूँगा? इस तरह दर्द में सौ फीट से ऊपर उड़ते उड़ते अपने पंखों को फड़फड़ाते हुए वह किनारे की ओर चल दिया। वह अजीब कशमकश में था। उसने अपना ये फैसला जो लिया कि मैं फिर से उड़ूँगा, उसे अच्छा लगा। उसे लगा कि अब उस शक्ति से कोई संबंध नहीं जिसने उसे सीखने के लिए प्रेरित किया। उसने फैसला लिया, अब कोई चुनौती नहीं तो कोई विफलता नहीं। जो हुआ सो हुआ, मुझे हार जीत गिरने उठने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे उस हादसे के बारे में सोचना बंद करना होगा। और वह समुद्र के ऊपर रोशनी में फिर से उड़ने लगा।
लेकिन फिर से उसका डर उस पर हावी हो रहा था और उसके अंदर से आवाज़ आई, सीगल अंधेरे में नहीं उड़ते। पर जोनाथन इस आवाज़ को अनसुना करके उड़ता रहा। उसने देखा, चंद्रमा की रोशनी पानी पर टिमटिमा रही है और रात्रि में चंद्रमा की आभा समुद्र पर कितनी खूबसूरत लग रही है। समुद्र में कितनी शांति है। उसका मन फिर से बोला, सीगल अंधेरे में नहीं उड़ते। अंधेरे में उड़ने के लिए उल्लू की आँखें और फैल्कन के छोटे छोटे पंख होने चाहिए। लेकिन जोनाथन ने रात में एक हज़ार फीट की दूरी तक अपनी इस कशमकश और अपने इस दर्द को झेला और भयानक सोच को अपने जहन से झटक दिया। फिर वह दो हज़ार फीट की ऊंचाई से उड़ने लगा। वह मृत्यु और असफलता के बारे में एक पल के लिए भी नहीं सोचना चाहता था। जोनाथन फिर धीरे धीरे 2000 से 5000 फीट तक की दूरी दूरी से उड़ने का अभ्यास करते करते गति पर भी नियंत्रण करना सीख गया। जो थोड़ी देर पहले जोनाथन ने अपने आप से वादा किया था कि सीगल रात को नहीं उड़ते, मैं भी नहीं उड़ूँगा, सीगल उड़ते हुए नहीं रुकते, बला बला उसने सारे वादे तोड़ दिए, क्योंकि वो जोनाथन था। क्योंकि जोनाथन को अपने लक्ष्य को पाना था। फिर से अपने लक्ष्य को याद कर जोनाथन उत्कृष्ट तरीके से उड़ने लगा। अपने साथ किए वादे को तोड़ने पर जोनाथन को जरा सी भी शर्मिंदगी महसूस नहीं हो रही थी। वह शर्मसार नहीं था, क्योंकि ये सब बातें तो साधारण सीगल के लिए है और जोनाथन साधारण सीगल नहीं था। शाम होने पर जोनाथन फिर से अभ्यास कर रहा था। पाँच हज़ार फीट तक मछली पकड़ने वाली नौका के ऊपर फिर से अभ्यास करने लगा। उसने अपने डर पर भी नियंत्रण पा लिया। उसे खुशी महसूस हो रही थी। वह जीवित था, प्रसन्न था, गर्व से, खुशी से कांप रहा था। इतना खुश कि वह अपने पंखों को चूम रहा था, समुद्र में डुबकियाँ लगा रहा था। वह चार हज़ार फीट पार कर चुका था। हवा बहुत तेज चल रही थी और उसके उड़ने की गति भी बहुत अधिक थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अगर वह इसी गति से उड़ता रहा और अगर टकरा गया तो क्या होगा? क्या होगा? जोनाथन के अंतरात्मा ने कहा, क्या होगा? मौत से ज़्यादा क्या होगा? लेकिन उड़ान के आनंद को वह खोना नहीं चाहता था। उसने मस्ती में अपनी आँखें बंद कर ली।
फिर एक दिन सूर्योदय के समय जोनाथन 212 मील प्रति घंटे की रफ्तार से पक्षियों के झुंड के ऊपर से उड़ा। फिर और तेज और तेज रफ्तार से वह उड़ता रहा। उसे लगा यही विजय है, यही जीत है। ये रफ्तार रिकॉर्ड तोड़ थी। उसने अपने पंखों को मोड़ा और 8000 फीट से गोता लगाने के लिए अपने आप को तैयार किया। सुबह से शाम तक जोनाथन उड़ता रहा, शाम से रात तक उड़ता रहा, बहुत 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 अभ्यास करता रहा, निरंतर अभ्यास करता रहा। अपने लक्ष्य को पाने के लिए सिर्फ उसे चिड़िया की आंख की तरह अपना लक्ष्य दिखाई दे रहा था। जब जोनाथन किनारे पर पहुंचा तो पूर्ण रात्रि का समय था। वह थक गया था, लेकिन डरा हुआ भी था, पर अपनी जीत पर बहुत खुश था। उसे लगा कि जब अन्य सीगल उसे सुनेंगे तो खुशी से पागल हो जाएंगे कि खाने के लिए उड़ने के अतिरिक्त भी उड़ने के लिए उड़ना ज़्यादा खुशी देता है। वाह! वे कहेंगे कि उन्हें तो आज तक मालूम ही नहीं था कि हम सब आज़ाद हैं, हम भी ऐसे उड़ सकते हैं। दोस्तों, यहाँ तक जो मैंने माना, मैंने सीखा, वो ये है कि कुछ प्रॉमिस, कुछ वादे हम अपनी शक्ति को सीमित करने के लिए कर देते हैं कि बस इससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकते, क्योंकि हम अपनी असीमित शक्ति को जानते ही नहीं हैं। तो ऐसे सीमित वादों को तोड़ने में कोई ग्लानि नहीं होनी चाहिए। जैसे गीता में श्री कृष्ण ने जब कौरवों के विरुद्ध शस्त्र ना उठाने का प्रण लिया था, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर पितामह भीष्म का को रास्ता दिखाने के लिए रथ का चक्र उठा लिया, तो उन्होंने भी अपना वादा तोड़ा। किस लिए? असीमित शक्ति के लिए। तो हमें भी अपनी आत्मा की असीमित शक्ति को पाना है। तो इसके लिए जो हमारा मन हमें डराता है उससे डरना नहीं है। हमें अपने लक्ष्य के लिए निरंतर आगे बढ़ते रहना है। और कहते भी तो हैं, करत करत अभ्यास से जड़मति होए सुजान।
तो विफलता से थकना नहीं, डरना नहीं। कई ध्यानियों को लगता है कि उन्हें ध्यान में कोई एक्सपीरियंस नहीं हो रहा, तो हमें भी थकना नहीं है, कंपैरिजन नहीं करना। हर एक की अपनी यात्रा है, हमें अपने बुल, हौसले बुलंद रखने हैं और अभ्यास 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 करते रहना है। जैसे हमारे गुरु पितामह पत्री जी बार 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 एक ही बात कहते हैं कि बार बार अभ्यास, बार बार अभ्यास, बार बार अभ्यास अभ्यास अभ्यास। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। फिर मिलेंगे अगली कड़ी में। नमस्कार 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 दोस्तों।